NDA में कंपटीशन बढ़ता हुआ, भाई साहब जैसे जैसे लड़कों की सीट कम होगी, ये साफ सी बात है कि ओवरऑल कट ऑफ लास्ट में ज्यादा होगी लड़कों की। भाई ये तो मतलब ऑब्वियस सी बात है। तो बाबूजी इतनी कंपटीशन की दुनिया में जो आपके हाथ में है that is your written examination, because SSB में मार्क्स आपके हाथ में नहीं है, you don't know कि आप रिकमेंड हुआ आपको कितने मार्क्स मिले हैं, आपके साथ वाले को कितने मार्क्स मिले हैं। जो आपके हाथ में है that is your written examination and you have to score high in your written examination. आज के इस वीडियो में मैं इसी टॉपिक पे बात करने वाला हूं that how to score 500 plus in NDA, because actually 500 plus is the safer score. Normally 400 ले आओगे, रिकमेंड हो जाओगे, there are very high chances आप मेरिट में भी आ जाओ, लेकिन अगर आप टारगेट कर रहे हो तो थोड़ा सा बड़ा करो, 500 की सोचोगे तब जाके you would land up something at 420, 420, 430 और something like this. Are you understanding what I am saying? तो आज की वीडियो में हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, किस तरीके से आपको अपनी प्लानिंग स्ट्रेटेजी रखनी चाहिए that you score 500 plus. अच्छा, उससे पहले मैं एक दो बातें और बता दूं। अगर आप अपनी NDA की तैयारी ऑफलाइन माध्यम से करना चाहते हो, ऑफलाइन में क्या होता है, ऑफलाइन में कॉम्पिटिटिव माहौल मिलता है, सब लोग एक साथ बैठ के पढ़ रहे होते हैं, वन टू वन इंटरेक्शन हो पाता है। तो LWS का बैच चल रहा है, योद्धा बैच, दिल्ली में हम लोकेटेड है। आप दिए हुए नंबर पे कॉल करके इंक्वायरी लेके अपना एनरोलमेंट करा सकते हो। अगर आप बोलो नहीं सर मुझे ऑनलाइन पढ़ना है, तो अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे LWS की टीम Eklavya Batch लेके आ चुकी है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से वहां भी तैयारी हो रही है। इनफैक्ट कुछ डिस्काउंट भी, भी चल रहा है, आप LWS 10 कोड लगाओगे तो आपको टेन ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। चलो अब मैं मुद्दे को समझू। मैथ्स जीएटी 300 का ये, 600 का ये, टोटल 900, फिर 900 का होगा आपका एसएसबी और 1800 में से कट ऑफ निकलेगी। इसमें आपका हाथ नहीं है कि आप इसमें 400 नंबर ला रहे हो या 350 ला रहे हो या 500 ला रहे हो। दिस इज समथिंग जो आपके हाथ में है, इस पे लेट्स वर्क ऑन। सबसे पहले तो आपको यह डिसाइड करना है भाई इसमें कि आपको 900 में से 500 किस तरीके से लाने हैं। मतलब एक टारगेट मान के चल रहे हो ना 500, लेकिन ये 500 लाओगे किस तरीके से, यानी कि इस 500 में से आप मैथ में क्या 100 लाना चाहते हो और जीएटी में 400 लाना चाहते हो, यहां या फिर यहां 150, यहां यहां 350। भाई सबको अपनी औकात पता है कि किसकी मैथ कितनी स्ट्रॉन्ग है, किसकी जीएटी कितनी स्ट्रॉन्ग है, उसके हिसाब से एक डिसीजन अप्रोक्सीमेटली आपको लेना पड़ेगा कि भाई मैं मैथ में इतने लाऊंगा और जीएटी में इतने लाऊंगा, और वो हर बच्चे का अलग होगा। थारा भाई सुमित नहीं बता सकता कि भाई तू इतने मैथ्स में ले आई हो, इतने जीएटी में ले आई हो, वो हर बच्चे की अलग अपनी कैपेबिलिटी के हिसाब से है। लेकिन पहला स्टेप आप ये बता दो कि आपको कितने लाने हैं मैथ्स में, कितने लाने हैं जीएटी में, और मुझे कमेंट सेक्शन में इसको अपने बाइफर्केशन को बताना भी। अब बात करते हैं, सपोज करो आपने 350 400 कुछ चूज कर लिया कि भाई मैं जीएटी में लाऊंगा इतना, अब अगर देखो साढ़े तीन सौ चार सौ नंबर जीएटी में बहुत ही अच्छा स्कोर होता है। अगर आपको इतना लाना है तो आप देखो कितने क्वेश्चन आपको मतलब ठीक करने पड़ेंगे। लगभग 90 से 100 क्वेश्चन करोगे अप्रोक्सीमेटली सारे ठीक, तब जाके साढ़े तीन सौ से 400 के बीच के नंबर आते हैं। अरे यार 90 क्वेश्चन कर लो, 90 इंटू चार करोगे नौ चौक छत्तीस, तीन सौ साठ आते हैं। तब 100 करोगे तो इंटू चार चार सौ, कुछ गलत भी करोगे तो यानी अगर आपकी गलतियां वलतियां निकाल ले तो लगभग आपको 110 से 120 क्वेश्चन करने पड़ेंगे, जिसमें से अप्रोक्सीमेटली नब्बे सौ ठीक होंगे, तब जाकर साढ़े तीन सौ चार सौ के उसमें आते हैं। That is very high number, सच में बहुत ज्यादा है। उसके लिए तरीका कि आपको हर सब्जेक्ट में एवरेज होना पड़ेगा। अगर आप ये सोचो कि भाई साहब मैं जीएस में 50 में से 50 ले आऊंगा, साइंस जाए भाड़ में, तो मेरी जान कभी भी इस पे नहीं पहुंच पाओगे। आपको सारे सब्जेक्ट में एटलीस्ट एवरेज पे आना पड़ेगा। एवरेज आने के लिए आपको सारा सिलेबस एक बार पढ़ना पड़ेगा। वो पढ़ना कैसे है वो आपको डिसाइड करना है। हो सकता है साइंस आपने पहले अच्छी पढ़ रखी हो, उसकी जरूरत ही ना हो। हो सकता है जीएस आपने पहले मुझसे पढ़ रखी हो, हो सकता है आपने कुछ ना पढ़ा और आप ऑफलाइन आने की प्लानिंग कर रहे हो, हो सकता है आपने कुछ ना पढ़ा ऑनलाइन कोर्स की प्लानिंग कर रहे हो, यूट्यूब से पढ़ना चाह रहे हो। That is your strategy, your choice. लेकिन तुझे करना पड़ेगा इतना, ये कंपल्शन है भाई, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है तेरे पास। वो तू बोलेगा नहीं मैं तो यहां पे कम लाता हूं, 110 120 तो बहुत ज्यादा हो गए, मैं ना मैथ में काम कर लेता हूं। तो भाई साहब मैथ में भी तो हालत टाइट है। अगर तू मैथ में ला सकता है 200 प्लस फिर तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं ला सकता कि एवरेज बच्चा 100 लाता है तो जो 100 नंबर का एक कवर है ये कहां करेगा तू? Are you getting it कि क्या गड़बड़ है इसमें, पूरा सिनेरियो क्या है, तू समझ रहा है इस बात को? अरे हाँ या ना? तो बाबूजी मैथ में भी तुझे 26-28 चैप्टर में से कुछ चैप्टर सेलेक्ट करने पड़ेंगे और सारे चैप्टर के एटलीस्ट फॉर्मूले रिवाइज करने पड़ेंगे ताकि कोई फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन ना छूट जाए और कुछ चैप्टर को स्ट्रॉन्ग करके तुझे अपने हिसाब से, अगर तू 200 के आसपास का टारगेट कर रहा है तो लगभग तुझे सारे चैप्टर ही अच्छे से पढ़ने पड़ेंगे। You have no option. फिर बात को समझ रहा है तू? क्योंकि एक अच्छा खासा स्कोर, आप ये भी समझो कि आपको क्वेश्चन आते हुए गलत भी करोगे, नेगेटिव मार्किंग भी लेके चलो, कुछ बेवकूफी भी करोगे पेपर में। आप अगर आपको सच में 500 नंबर लाने हैं तो एक्चुअली आपका टारगेट should be 550 और 600, तब जाके 500 पर ब्लेंड अप कर सकते हो। बिकॉज ये नेगेटिव मार्किंग का पेपर है, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग है, वन थर्ड नेगेटिव मार्किंग बहुत ज्यादा होते हैं। जहां आपको लग रहा है जीएटीएम प्लस चार आ रहा है, वहां पता लगे माइनस फाइव पॉइंट थ्री थ्री हो जाता है, तो एक बार में और ऐसे कैसे 10 क्वेश्चन कर दिए तो 60 नंबर गए सीधा सीधा।
समझ रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? तो बहुत मतलब एक कठिन एग्जाम है, उसको उस तरीके से सोच के देखो। तो आपको प्लानिंग बहुत स्ट्रेटेजिकली करनी पड़ेगी, आपको सोचना पड़ेगा। मैं आज ये बातें इसलिए बोल पा रहा हूं because आज तेरे पास टाइम है, तो आज भी अपनी प्लानिंग को स्ट्रेटेजिक वे में करेगा तो भी चीजें अचीव हो सकती है। 500 नंबर हर बार आते हैं बच्चों के, आ सकता है एक एवरेज बच्चा ला सकता है NDA में रिटर्न में 500 नंबर, प्रोवाइडेड एक स्ट्रेटेजिक प्लानिंग के साथ वो चले। तुझे क्या लगता है तेरी बाइफर्केशन क्या रहेगी वो मुझे बताइयो, और तुझे किस चीज की रिक्वायरमेंट है मुझे कमेंट सेक्शन में बताइयो। We will provide you. And जय हिंद, जय भारत।